साथियों नमस्कार, Piping And Mechanical Gyan में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानेंगे जो इंचे साइज के नट बोल्ट होते हैं उसका एमएम में spanner size कैसे निकालते हैं। इंचेज और एमएम साइज के बोल्ट पर यह नंबर लिखा रहता है, उसका मतलब क्या होता है। Spanner के ऊपर थ्री बाई एट डब्लू या seven by sixteen B S इस टाइप का लिखा रहता है, इसका मतलब भी जानेंगे। और Piping सिस्टम में कितने इंच के पाइप flange में कितने एम एम या कितने इंच का spanner लगेगा ये भी जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं सूत को इंचेज में कैसे लिखते हैं, क्योंकि सूत साइज के बोल्ट के लिए यह जानना जरूरी है। एक इंच में आठ सूत होता है तो एक सूत को वन बाई एट इंच लिखते हैं। ऐसे ही दो सूत को टू बाई एट इंच या वन बाई फोर इंच लिखते हैं। तीन सूत को थ्री बाई एट इंच लिखते हैं। ऐसे ही चार सूत को फोर बाई एट इंच या वन बाई टू इंच लिखते हैं। तो इस प्रकार सूत के इंच में लिखा जाता है। अब जानते हैं सूत या इंच साइज के बोल्ट होते हैं उसका एमएम में spanner size कैसे निकालते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको एक बात बता दें कि जो सूत साइज के बोल्ट आते हैं उसका spanner size भी सूत यानी इंचे साइज में ही आते हैं। इसको आगे जानेंगे। सूत या इंचे साइज के बोल्ट में एमएम साइज के spanner लग जाते हैं, क्योंकि सूत साइज के बोल्ट और एमएम साइज के बोल्ट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। लेकिन सूत साइज के बोल्ट में एमएम साइज के spanner बार बार यूज करने पर बोल्ट का हेड खराब हो जाता है। तो आइए जानते हैं सूत साइज बोल्ट में एमएम साइज के spanner कैसे निकालते हैं। सूत साइज के बोल्ट का एमएम में spanner size निकालने का formula होता है bolt size multiply five plus one बराबर spanner size एमएम में आएगा। आइए जानते हैं उदाहरण के द्वारा। दो सूत को वन बाई फोर लिखा जाता है। यह जो दो सूत है यह बोल्ट का डायमीटर है। दो सूत बोल्ट का साइज मल्टीप्लाई फाइव करेंगे प्लस वन बराबर ग्यारह एम एम आएगा, यानी दो सूत बोल्ट के लिए ग्यारह एम एम का spanner लगेगा। पाँच सूत के बोल्ट का spanner size निकालते हैं। पाँच हो गया बोल्ट का साइज, मल्टीप्लाई करेंगे पाँच के साथ और प्लस वन तो बराबर हो जाएगा छब्बीस एम एम, यानी पाँच सूत बोल्ट के लिए छब्बीस एम एम का spanner लगेगा। ऐसे ही सात सूत बोल्ट के लिए छत्तीस एम एम का spanner लगेगा। ऐसे ही आठ सूत बोल्ट के लिए इकतालीस एम एम का spanner लगेगा। अभी हमने चार साइज के बोल्ट का spanner size निकाल लिया, दो सूत, पाँच सूत, सात सूत और आठ सूत। अब निकालते हैं तीन सूत के बोल्ट का spanner size.
तीन सूत बोल्ट के लिए फार्मूला में से प्लस वन हटा देंगे। उदाहरण के द्वारा समझते हैं। तीन सूत को थ्री बाई एट इंच लिखा जाता है, तो तीन सूत बोल्ट के साइज को मल्टीप्लाई करेंगे पाँच के साथ, बराबर हो जाएगा पंद्रह एम एम। यानी तीन सूत बोल्ट के लिए पंद्रह एम एम का spanner लगेगा। ऐसे ही चार सूत बोल्ट के लिए बीस एम एम का spanner लगेगा और ऐसे ही छः सूत बोल्ट के लिए तीस एम एम spanner लगेगा। ज़्यादातर इंडस्ट्री में इन्हीं साइज के बोल्ट का यूज किया जाता है। अब जानते हैं spanner पर जो नंबर लिखा रहता है उसका मतलब क्या होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है three by eight W seven by sixteen B S. Seven by sixteen bolt का साइज यानी spanner size लिखा हुआ रहता है और थ्री बाई एट बोल्ट के रोड का साइज जिस पर थ्रेड बना रहता है उसका डायामीटर होता है। डब्लू का फुल फॉर्म है व्हिटवर्थ और बी एस का फुल फॉर्म है ब्रिटिश स्टैंडर्ड। यह व्हिटवर्थ जो नाम पड़ा है ब्रिटिश के इंजीनियर के नाम पर पड़ा है। इसको ब्रिटिश स्टैंडर्ड व्हिटवर्थ के नाम से भी जानते हैं। यह थ्रेड सबसे पहले ब्रिटिश में यूज किया गया था, उसके बाद आई मीट्रिक थ्रेड। अब जानते हैं यह जो बोल्ट के हेड पर यह लाइन और यह नंबर लिखा रहता है इसका मतलब क्या होता है। जिस बोल्ट पर इस प्रकार लाइन का निशान होता है वह सूत या inches size का बोल्ट होता है और जिस पर नंबर लिखा रहता है वह मीट्रिक साइज यानी एम एम साइज का बोल्ट होता है। बोल्ट पर लिखा लाइन और नंबर बोल्ट का स्ट्रेंथ यानी शक्ति को दर्शाता है। जैसे जैसे बोल्ट पर लिखा लाइन और नंबर बढ़ता है वैसे वैसे बोल्ट का स्ट्रेंथ यानी शक्ति लोड सहने की क्षमता बढ़ती है। अब जानते हैं पाइप flange को ओपन या क्लोज करने के लिए कितने एम का या inches का spanner लगेगा। यहाँ पर 150 क्लास से लेकर 900 क्लास तक के flange में यूज होने वाले एम एम साइज और inches size का spanner size दिया हूँ। चाहे तो आप याद कर सकते हैं या फ्यूचर के लिए स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरे वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप मीट्रिक साइज यानी एम एम साइज के बोल्ट का spanner size निकालना नहीं जानते हैं तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं।
दोस्तों, मुझे आशा नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर मेरे वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद होता हो तो वीडियो को लाइक करें। कुछ भी आपके मन में क्वेश्चन रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें, ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। मेरे वीडियो को देखने के लिए आपको दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।